नमस्कार, मैं Dr.Rajneesh कुमार आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के वीडियो लेक्चर में हम हिंदी व्याकरण के Practice set-2 को लेकर हाजिर हैं, जो कि BPSC TRE, CUET PG और सभी प्रवक्ता परीक्षाओं के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। आज का जो Practice सेट है इसमें हमने सीधे प्रश्नों को आधार बनाया हुआ है, लेकिन ये ऐसे प्रश्न हैं कि आगे कूट पर आधारित प्रश्न होंगे या फिर बीपीएससी पैटर्न के आधार पर पांच ऑप्शंस वाले उपरोक्त में से एक से अधिक कोई नहीं, इन सभी के दृष्टिकोण से ये महत्वपूर्ण है, क्योंकि जब आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा तो किसी भी तरीके से विकल्प पूछे जाएंगे, आप वहां पर प्रश्न का सही उत्तर दे पाएंगे। तो कोशिश हमारी इस Practice सेट के माध्यम से ये है कि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो, ठीक है। तो चलते हैं, बात करते हैं सीधे प्रश्नों के ऊपर। पहला प्रश्न है, निम्न में से स्वर संधि का उदाहरण है। ऑप्शन दिया गया है अति उत्तम, निश्चय, उल्लास और संगम। तो इसमें से हमें बताना है कि स्वर संधि का उदाहरण कौन सा है। तो आपका अगर कॉन्सेप्ट क्लियर होगा तो तुरंत आप इसका क्या कर लेंगे, संधि विच्छेद कर लेंगे, उसके हिसाब से तुरंत आप बता देंगे कि किसमें कौन सा, कौन सी संधि है, ठीक है। और इस हिसाब से आप सही उत्तर तक पहुंच पाएंगे। तो मैंने यहाँ पर क्या कर दिया, इसका संधि विच्छेद कर दिया, ठीक। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि लक्षण के आधार पर सही जवाब हो गया ऑप्शन पहला, अति उत्तम। क्या है, स्वर संधि का उदाहरण है। अब इसमें स्वर संधि में भी कौन सी संधि है, जैसा कि आप जानते हैं कि स्वर संधि के कुल पांच भेद माने गए हैं, जिसमें कि दीर्घ संधि, गुण संधि, अयादि संधि, यण संधि, ठीक है, पूर्वरूप संधि, इस तरीके से संधि स्वर संधि के भेद हैं। तो जब आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा तो इस प्रश्न को कितना भी घुमाकर पूछा जाएगा आप तुरंत बता देंगे। तो पहला इसका विकल्प सही है और आपके मन में आ गया होगा कि अति उत्तम में कौन सी संधि रही है, ठीक है। इसी तरीके से पिछले Practice सेट में हमने गवाक्ष के बारे में बताया था, तो मैंने आपको समझाते हुए कहा कि गोधन अक्ष, जहां पर उ को ओ को आव हो जाता है। तो कई विद्यार्थी जो मैंने ऐसे लिख दिया, औ लिख दिया था, तो उसको लेकर अपना वहां पर माथापच्ची करना शुरू कर दिए। लेकिन कई बार चीजों को आप संकेतों को भी समझिए कि आखिरकार यहाँ पर क्या बताने का प्रयास किया जा रहा है, ठीक है। तो गोधन अक्ष, यहाँ पर बहुत सारे विद्यार्थी Practice set-1 का आंसर दिए कि अयाद, आदि, अयादि संधि है, ठीक है। तो उनके लिए बहुत बहुत उनको शाबाशी मेरे तरफ से। तो इसी तरीके से आपको कॉन्सेप्ट क्लियर करते हुए आगे बढ़ना है, ठीक है ना। और कई बार आप देखिए, मैं बहुत यहाँ छाप कर लिखना शुरू करूंगा, राइटिंग बनाकर लिखूंगा तो वक्त लगेगा, तो चीजों को मिलाते हुए हम आगे चलते हैं। तो पहला प्रश्न स्वर संधि आप समझ गए कि कौन सा इसमें, बाकी आपके मन में आ जाना चाहिए कि दो में कौन है संधि, तीन में कौन है और चार में कौन सी संधि है। संधि के साथ साथ संधि विच्छेद को भी आप समझ गए होंगे। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। अगला प्रश्न है, पूछा गया कि महोत्सव में है। अब यहाँ पर महोत्सव शब्द दिया हुआ है और इस शब्द को देखिए तोड़ा नहीं है, बल्कि उसका जो संधि विग्रह है उसका यहाँ पर बस उदाहरण दिया हुआ है, यानी कि आपको खोजना है आ और उ। तो आप देखिए आपको किसमें मिल रहा है, और यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है कि अ और आ को तो समझ जाएंगे आप, लेकिन उ को अब आपको समझना पड़ेगा कि आखिरकार उत्सव लिखा कैसे जाता है। मान लीजिए कोई उत्सव कभी लिख ही नहीं पाया तो इस तरीके की संधि को वो नहीं कर पाएगा। इसलिए संधि करते समय दोनों तरफ के शब्दों को अच्छे से आपको समझना पड़ेगा, तभी आप सही आंसर तक पहुंचेंगे। अब इसको मैं पांच विकल्प दूं, चार विकल्प दूं, तीन ही विकल्प दूं, जब कॉन्सेप्ट क्लियर होगा तो आप अपने आप बता देंगे यहाँ। तो महा महोत्सव जो दिया गया है तो यहाँ पर आ और उ आपको खोजना है। तो तुरंत इसका जो जवाब हो गया, पहला ऑप्शन क्या हो गया, सही हो गया, यही इसका सही जवाब है। अब हो सकता है कि बहुत सारे विद्यार्थी नीचे वाले को भी करना शुरू कर दें क्योंकि उनको नहीं मालूम है। हालांकि यहाँ जितने विद्यार्थी जुड़े हुए हैं मुझे पूरी उम्मीद है कि वो सही शब्दों को लिख पा रहे होंगे, ठीक है ना, क्योंकि गंभीर विद्यार्थी जुड़े हुए हैं। लेकिन टेक्निकल पॉइंट आपको जरूर ध्यान में रखना है, क्योंकि मैं देखता हूँ कई बार जैसे कि जैसे लघुर्मी है, ठीक है ना, तो इसमें कंफ्यूजन सा होने लगता है कि इसमें छोटी की मात्रा है कि बड़ी की मात्रा है, क्या है ना, इस पे मैं बात करूंगा आगे। चलिए अगला प्रश्न है कि गायक का विच्छेद है, गायक का विच्छेद है यानी संधि विच्छेद हमें बताना है। तो इस बार शब्द को ही तोड़ दिया गया है इसमें, ठीक है, गा धन यक, गो धन अक, गे धन एक, गे धन अक। तो यहाँ पर गायक, गायक से रिलेटेड एक और शब्द आता है जिसको बोलते हैं नायक, ठीक है, तो गायक पूछ दिया है। तो लक्षण के आधार पर सही जवाब इसका ऑप्शन चौथा, ठीक है, गे धन ए अक, ठीक, गे धन अक मिलाकर क्या हो जाता है, गायक हो जाता है। और इसमें संधि कौन सी हो जाएगी, इसमें संधि हो रही है आपकी अयादि संधि, ठीक। अगला प्रश्न है, रवि धन इंद्र की संधि है, रवि धन इंद्र की संधि क्या है, ऑप्शन दिया गया रविंद्र, रविंद्र, रावेंद्र, रविंद्र। तो देखिए देखने में प्रश्न कठिन नहीं, लेकिन हमें कॉन्सेप्ट क्लियर करके रखना है कि आखिरकार जैसे आप देखेंगे बड़ी बड़ी जगहों पर रविंद्र ऐसे भी लिखा रहता है जो कि क्या है, गलत है। इसमें आप देख रहे हैं कि दीर्घ संधि है और सही जवाब हो गया ऑप्शन पहला रविंद्र। तो परीक्षा में कोशिश यही रहती है कि ज्यादा से ज्यादा प्रश्न क्या हो, उत्तर उनके सही हो जाए। तो यहाँ पर इसका सही जवाब हो गया रविंद्र, ठीक है ना। इसी तरीके से कविंद्र, अभी रविंद्र पूछा हुआ है, हो सकता है कि कविंद्र कभी पूछ लिया जाए। तो आप देख लीजिए कि इंद्र में बड़ी की मात्रा नहीं है, ठीक है ना, छोटी ई की मात्रा है।
अगला प्रश्न है, निम्न में से व्यंजन संधि का उदाहरण है। व्यंजन संधि का उदाहरण कौन सा है? ऑप्शन दिया गया है परोपकार, इत्यादि, प्रत्येक, सज्जन। तो यहाँ पर आपको बताना है कि कौन सा यहाँ पर संधि है, ठीक है। तो पर उपकार, फिर इत्यादि, ठीक। संधि तुरंत आप अपने दिमाग में कर लीजिए, मैं तो लिख रहा हूं क्योंकि हम यहाँ पर पढ़ रहे हैं। प्रति धन एक और सत धन जन। तो हमें बताना है कि व्यंजन संधि कौन सा है। तो आपके मन में तुरंत आ गया होगा कि ऑप्शन चौथा क्या है, इसमें सही जवाब है कि सज्जन में व्यंजन संधि है। बाकी में आप देख रहे हैं कि स्वर संधि है और सब में अलग-अलग ढंग से है, ठीक है। किसी में गुण संधि है, किसी में अयादि यण संधि है, ठीक है, किसी में अयादि संधि है। तो इस हिसाब से आपको देखना है। तो ज्यादातर गुण और यण संधि ही यहाँ पर दिखाई दे रहा है। ऊपर जो मैं महोत्सव के बारे में बात किया हुआ था, आपके दिमाग में आ गया होगा कि ये गुण संधि का क्या है, उदाहरण है, जिसमें कि लक्षण में आपने देखा होगा ए, ओ और अर ज्यादातर प्रयोग किया जाता है, जैसे महाधन ऋषि, महर्षि, ठीक, रमाधन ईश, रमेश, इस तरीके से पूछे जाते हैं। अगला प्रश्न है कि विद्यार्थी का संधि विच्छेद है। अब जैसे हम परीक्षाओं की तैयारी करते हैं तो हमें लगता है कि ये सारे शब्द घिसे पीटे हैं, रिपीटेड हैं, लेकिन आप जब परीक्षाओं में जाएंगे तो इसी टाइप के आपको क्वेश्चन दिखाई देंगे। यहाँ पर विद्यार्थी दे दिया, कहीं पर लाभार्थी दे देगा, लेकिन फार्मूला तो वही लगेगा ना, या फिर परमार्थी देगा। तो देखिए विद्यार्थी का क्या है, इसको हम बचपन से एकदम से रटे हुए आए हैं, इसको ज्यादा मुझे नहीं बताना है। सही जवाब हो गया ऑप्शन पहला, विद्याधन अर्थी, ठीक। तो ध्यान में रखना है कि अर्थी होता है न कि आर्थी होता है। सब तरीके से यहाँ पर विकल्प बनाया गया है। तो कुल मिलाकर ये विकल्पों का खेल है और उन्हीं खेलों को हमें समझना है। अगला प्रश्न है कि निम्न में से विसर्ग संधि का उदाहरण नहीं है। विसर्ग संधि से रिलेटेड हमें यहाँ पर बताना है कि कौन सा उदाहरण नहीं है, नहीं पर जोर देना है। ऑप्शन दिया गया दुर्गंध, निर्धन, यद्यपि, निष्फल। तो कौन सा इसमें विसर्ग संधि का उदाहरण नहीं है? तो सही जवाब हो गया, आपके दिमाग में तुरंत आ रहा होगा, सही जवाब है ऑप्शन तीसरा, यद्यपि, ठीक है, यदि धन अपि। तो इसमें कौन सी संधि होगी ये आपके दिमाग में आनी चाहिए। अगर नहीं आ रही है तो एक बार जाकर इस प्रैक्टिस के बहाने जो संधियों के मुख्य लक्षण है उनको जरूर देख लीजिए। अब कोई कुछ विद्यार्थी होंगे जिनको कि एकदम से पका पकाई चीज ही चाहिए तो वो बोलेंगे कि आप ही बता दीजिए। तो मैंने संधि पर वीडियोज बनाई हुई है और व्हाइट बोर्ड पर पढ़ाते हुए काफी समझाने का हमने प्रयास किया है। हालांकि आपके पास वक्त नहीं है, लेकिन आपके पास किताब जरूर होगी, तो उन किताबों को देखकर एक बार रिवाइज कर लीजिए। न सिर्फ हम यहाँ पर प्रैक्टिस करवा रहे हैं बल्कि मैं आपको अलर्ट भी कर रहा हूँ। ये उन विद्यार्थियों के लिए जिनके अंदर मन में लक्षण इत्यादि नहीं आ रहे हैं, जिनके अंदर आ रहे हैं उनके लिए तो उनकी तैयारी ठीक चल रही है। अगला प्रश्न है कि दो या दो से अधिक पदों का योग है संधि, समास, वाक्य, शब्द।
दो या दो से अधिक पदों का योग, यहाँ पर पदों के योग पर ध्यान रखना है। तो इसका जो सही जवाब यहाँ पर क्या होगा, ऑप्शन दूसरा हो जाएगा समास। समास में दो पदों का योग होता है, जबकि संधि में दो वर्णों का योग होता है, ठीक है। तो इसका जो सही जवाब हो गया क्या हो गया, ऑप्शन दूसरा हो गया, समास। अगला प्रश्न है कि निम्न में से समास का भेद नहीं है। जैसा कि आप जानते हैं कि समास के मुख्य तौर पर छह भेद माने गए, उसमें से हमें बताना है कि कौन सा ऐसा भेद है जो समास का नहीं है। मान लीजिए आप बीपीएससी ट्री का एग्जाम देने गए, ठीक है, तो उसमें एक चौथा ऑप्शन तो यही रह रहा है ना कि उपयुक्त में से एक से अधिक, ठीक। तो मान लीजिए इसमें और एक लिख दिया जा रहा है कि कोई नहीं, दो चीजें हो गई, ठीक। तो अब अगर ऑप्शन में दो जोड़ देता और इसको हटा देते हैं, जो कि इसका सही जवाब है यहाँ पर, कृदंत किसी समास का भेद नहीं है, तो हमारा आंसर क्या हो जाता। जब हमारा कॉन्सेप्ट क्लियर है कि समास के छह भेद हैं, तो किसी तरीके का आप ऑप्शन बना कर दीजिए, मैं उसको कर दूंगा। लेकिन कॉन्सेप्ट नहीं क्लियर है, पता ही नहीं है कि समास के कितने भेद हैं, तो फिर दिक्कत होने लगेगी। मान लीजिए अगर बीपीएससी के पैटर्न पर यहाँ मैं इसको सवाल बना दूं, ठीक है, और कृदंत को यहाँ से हटा दूं, ठीक है, तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, चौथा ऑप्शन हो जाता कि बहुव्रीहि भी समास है, तत्पुरुष भी समास है और द्विगु भी समास है। या फिर इन तीनों में से नाम कोई नहीं रहता तो फिर ऑप्शन पांचवा सही हो जाता। उम्मीद है कि मेरी बात आप समझ पा रहे होंगे, ठीक है ना। चलिए आगे बात करते हैं। अगला जो प्रश्न है, निम्न में से द्वंद्व समास का उदाहरण है। द्वंद्व समास का उदाहरण, तो सबसे पहले हमें द्वंद्व समास के लक्षण को जानना बहुत ज्यादा जरूरी है कि आखिरकार द्वंद्व समास होता क्या है, ठीक है। तो जैसा कि आप जानते हैं कि इसमें दोनों पद क्या होते हैं, प्रधान होते हैं। समास में पदों का खेल है, किसी में प्रथम पद प्रधान होता है, किसी में उत्तर पद प्रधान होता है। यह भी सवाल पूछा जाता है कि किसमें प्रथम पद प्रधान है, किसमें द्वितीय पद दूसरा पद प्रधान है, किसमें दोनों पद प्रधान है, किसमें संख्यावाची पद है, किसका अर्थ तीसरा निकलता है, ठीक है, किसमें विशेषण विशेष्य का संबंध है। ये घुमा फिरा कर सवाल पूछे जाते हैं और इसी में से हमें करना होता है। तो द्वंद्व समास जिसमें दोनों पद क्या होते हैं, प्रधान होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर उदाहरण दिया गया है, चिड़ी मार, भरपेट, मुंह तोड़, लोटा डोरी। तो अब इसमें दोनों पद किसमें प्रधान है, सही जवाब हो गया ऑप्शन चौथा, लोटा डोरी। अब ये वक्त खत्म हो गया। और लोटा डोरी का संबंध कब है, जब कुएं का जमाना हुआ करता था, जब लोग पानी खींचते थे इसमें से, ठीक है, तब लोटा डोरी का यूज किया जाता था। लेकिन अब तो शब्द तो शब्द बन गया, ठीक। अब देखिए इसमें क्या है, द्वंद्व समास है, तो चौथा ऑप्शन इसका सही हो गया। लेकिन आपके मन में इधर का भी आना चाहिए कि आखिरकार क्या है। चिड़ी मार, ये भी कई बार पूछा जाता है, इसमें तत्पुरुष समास है, इसको आप लोग नोट कर लीजिए। भरपेट, भरपेट में है अव्ययी भाव समास, और मुंह तोड़ में भी क्या है, तत्पुरुष समास। और इस Practice सेट के माध्यम से मैं यही कहना चाहूंगा कि आप लोग अव्ययी भाव समास और तत्पुरुष समास दोनों को थोड़ा सा सीरियसली देख लीजिए, क्योंकि तत्पुरुष में विभक्तियों का लोप होता है।
और इसमें जो भी सातों आठों विभक्तियां हैं उन पर आधारित भी प्रश्न पूछा जाता है। ढेर सारे उदाहरण है तत्पुरुष समास के, तो इसको मोस्ट इंपॉर्टेंट करके आप जाइए, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, विधानसभा का समास विग्रह। विधानसभा समास विग्रह क्या है? विधान के लिए सभा, विधान में सभा, विधान से सभा, विधान की सभा। तो विधानसभा, अक्सर इस शब्द का प्रयोग जब हम चुनाव आता है तभी ज्यादा सुनते हैं कि विधानसभा का चुनाव है। इसी का भाई है लोकसभा, ठीक है, और इसका एक और भाई है राज्यसभा। ये सब आपस में भाई हैं। आज ये विधानसभा पूछा गया है, हो सकता है कभी लोकसभा पूछ लिया जाए, कभी राज्यसभा पूछ लिया जाए। तो एक का समास विग्रह अगर आप जान गए तो इन दोनों का भी जान जाएंगे। सही जवाब क्या है? ऑप्शन पहला है विधान के लिए सभा, ठीक है। विधान का मतलब होता है नियम कानून के लिए जिस सभा का गठन किया जाता है वो क्या हो गया? विधानसभा हो गया, ठीक है, नीति निर्माताओं के लिए जो होता है। तो इसका समास विग्रह क्या हो गया? विधान के लिए सभा। पहला ऑप्शन क्या है इसमें? सही है, ठीक। चलते हैं आगे बात करते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्न में से तत्पुरुष का उदाहरण नहीं है। फिर से आ गया तत्पुरुष समास, उसका उदाहरण हमें बताना है कि नहीं है। ऑप्शन दिया गया मुंह मांगा, हरफन मौला, सेनापति, नील गाय। तो इसमें तत्पुरुष का उदाहरण नहीं, नहीं पर हमें जोर देना है। तो मान लीजिए बीपीएससी वाला आता तो यही आता इसमें ना, एक दो ऑप्शन और जोड़ देता, बोल देता कि इसमें से उपरोक्त में से एक से अधिक, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ कहीं ना कहीं तीन ऐसे शब्द हैं जो कि तत्पुरुष के उदाहरण हैं और एक नहीं है, वही हमें बताना है। और आप लोग वहां तक पहुंच गए होंगे। बिल्कुल इसका सही जवाब क्या है? ऑप्शन चौथा है नील गाय। मुंह मांगा, हरफन मौला, सेनापति, ये सब क्या है? तत्पुरुष समास है। और तत्पुरुष में भी अलग अलग जो भी कारक पर आधारित समास होते हैं, सब में अलग अलग ढंग का। हरफन मौला का प्रयोग आप जैसे कई बार आप देखेंगे मुंह मांगा, आपने सुना हो कि मुंह मांगी रकम हमने दिया है। हरफन मौला खेल में प्रयोग किया जाता है जब कोई अच्छा परफॉर्मेंस करता है। सेनापति लड़ाई युद्ध में सेनापतियों का ज्यादातर नाम लिया जाता है। नील गाय यहाँ पर है, तो गाय की विशेषता बताई जा रही है यहाँ पर। यहाँ पर विशेषण विशेष का संबंध है, ठीक है। तो यहाँ पर कौन सा समास हो जाएगा? कर्मधारय समास। इस चीज को ध्यान में रखिए। अब कर्मधारय का कॉन्सेप्ट अगर आपका क्लियर होगा तो आप तुरंत इस तरीके के प्रश्नों का आंसर दे देंगे, ठीक है, कि जिसमें विशेषण विशेष्य का संबंध होता है वहां पर कर्मधारय समास होता है। तो कैसी गाय है? नीली गाय। गाय की विशेषता बतलाई जा रही है, यानी कि ये विशेष्य हो गया, ये विशेषण हो गया। तो यहाँ पर तत्पुरुष समास नहीं बल्कि कर्मधारय समास है, ठीक। कॉन्सेप्ट एकदम से क्लियर हो गया होगा। चलते हैं आगे बात करते हैं। अगला प्रश्न है दाल भात का समास विग्रह। दाल भात।
ठीक है। और नॉर्मली हम अपने तरफ बोलते हैं दाल चावल, ठीक है, भात यहाँ पर है तो थोड़ा सा और समझने के लिए दाल चावल, ठीक है, रोटी दाल, कुछ भी पूछा जा सकता है, ठीक। तो <clears throat> रोटी दाल हो गया। दाल भात का समास विग्रह क्या है? दाल के लिए भात, दाल और भात, दाल में भात, दाल का भात। तो बस देखिए शब्दों का खेल है और उन शब्दों को हमें पहचानना है। तो इसमें क्या है, डैश लगा योजक। आप जैसा कि जानते हैं कि जो द्वंद्व समास है और उसमें ना योजक चिन्ह का भी प्रयोग किया जाता है, जैसे कि डैश रहता है और दोनों पद क्या रहते हैं इसमें, प्रधान रहते हैं। तो यहाँ पर देखिए दाल और भात, सही जवाब हो गया ऑप्शन दूसरा। इसी तरीके से आपने एक शब्द और सुना होगा, माता पिता, यानी माता और पिता, दोनों पद क्या है इसमें, प्रधान। तो दाल और भात, तो आपके दिमाग में न सिर्फ इसका समास विग्रह आया होगा बल्कि इसमें कौन सा समास है वो भी आ गया होगा। चलते हैं आगे बात करते हैं। अगला प्रश्न है, पूछा गया कि निम्न में से किस समास में दोनों पद प्रधान होते हैं। और देखिए ये प्रश्न पूछने का पैटर्न क्या है। प्रिय विद्यार्थियों, मैं भी प्रश्न बनाता हूं तो कई बार आप देखते हैं कि एक प्रश्न दूसरे प्रश्न से जुड़ा सा होता है। अभी तक ऊपर हमने कई ऐसे प्रश्नों में आप सभी को बताया कि दोनों पद प्रधान होते हैं, दोनों पद प्रधान होते हैं, और अंत में एग्जामिनर के दिमाग में आ गया कि यार इस पे एक सवाल भी बना देते हैं, और यहाँ पर एक सवाल बन गया कि निम्न में से किस समास में दोनों पद प्रधान होते हैं। तो अब तो इस विकल्प को पढ़ने की जरूरत ही नहीं है, आपके दिमाग में तुरंत आ गया कि अब द्वंद्व समास में क्या होता है, दोनों पद प्रधान होते हैं। अब जब आ ही गया तो यहाँ पर मैं बता देता हूं कि अव्ययी भाव समास में प्रथम पद क्या होता है, प्रधान होता है, ठीक। द्वंद्व में दोनों हो जाते हैं, बहुव्रीहि में तीसरा अर्थ निकलता है, अन्य अर्थ निकलता है, तत्पुरुष में विभक्ति का लोप होता है। तो न चाहते हुए भी मैंने इस विकल्प के माध्यम से चार समासों के बारे में बता दिया कि किसमें प्रथम पद है प्रधान, किसमें दोनों पद प्रधान है, किसमें अन्य पद की प्रधानता होती है, ठीक, और किसमें विभक्तियों का लोप होता है। तो देखिए हम सिर्फ प्रैक्टिस नहीं करें बल्कि सब्जेक्टिव तौर पर भी देख ले रहे हैं। चलते हैं आगे बात करते हैं। उम्मीद है कि पूरा आप लोगों को इसका लाभ मिल रहा होगा, जो भी कीमती समय आप निकाल कर देख रहे होंगे। पूछा गया कि निम्न में से किस शब्द में उपसर्ग नहीं। अभी तक हम लोग संधि की बात कर रहे थे, अब उपसर्ग, और आमतौर पर आप देखेंगे कि उपसर्ग और संधि का बड़ा गहरा संबंध। उपसर्ग को समझेंगे तभी आप संधि को ठीक से कर पाएंगे, ठीक है ना। तो व्याकरण का यह पोर्शन है यहाँ पर। अब हमें बताना है कि उपसर्ग किसमें नहीं लगा है। अध्यक्ष, उन्नति, अपशकुन, क्रोध, ठीक। तो देखिए इसमें तुरंत आप बता देंगे कि क्रोध जो शब्द है इसमें उपसर्ग नहीं लगा हुआ, ये क्या है, भाव के रूप में है, उपसर्ग है ही नहीं इसमें। बाकी में आप देखेंगे कि उपसर्ग लगा हुआ है, ठीक है ना, कहीं ना कहीं कोई ना कोई उपसर्ग है इसमें।
और सिर्फ उपसर्ग नहीं है बल्कि ऊपर के दो में तो संधि भी है। आप लोगों के लिए होमवर्क है कि अध्यक्ष और उन्नति में आ, कौन सी संधि है, ठीक है। देखिए होमवर्क तो ये सभी विद्यार्थियों के लिए जो भी परीक्षाओं के लिए तैयारी कर रहे हैं, लेकिन हमारे कुछ ही विद्यार्थी इन होमवर्कों को सीरियस लेते हैं और कमेंट्स करते हैं। उनको मेरे तरफ से बहुत ही शाबाशी और मुझे यही है कि भाई आ, उनकी तैयारी अच्छी चले और बातों को ध्यान में रखते हैं, ठीक है ना। तो क्या करना है, बस आपको केवल जाके कमेंट्स कर देना है, लिख देना है। अगर आप रजाई ओढ़कर भी देख रहे हैं या फिर पंखा चलाकर भी सुन रहे हैं तो भी आपको ज़्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं है। चलते आगे बात करते हैं। अगला जो प्रश्न पूछा गया कि अति उपसर्ग से बना शब्द है, कौन सा ऐसा शब्द है जो कि अति उपसर्ग से बना है। तो उपसर्ग जब मैं बोल रहा हूं तो आपके दिमाग में आ गया होगा किसी शब्द के पहले आकर जब कोई शब्द अब लगता है तो वो क्या कहलाता है, उपसर्ग कहलाता है। इसी का एक भाई है जिसका नाम है प्रत्यय भी, जो कि शब्द के बाद में आकर लगता है और अर्थ में बदलाव कर देता है। ये सारी चीजें आप मोटी मोटी चीजें जानते हैं, ठीक है। तो अब हमें बताना कि अति उपसर्ग से कौन सा शब्द इसमें बना हुआ है, जिसमें अनुकरण दे दिया, अनाथ, अत्यंत यहां पर दिया है। तो अब आपके दिमाग में आ गया होगा कि अति अंत, ठीक है, और अधर्म क्या है। सही जवाब हो गया ऑप्शन तीसरा। न सिर्फ इसमें उपसर्ग लगा है बल्कि इसमें एक संधि भी है। वो कौन सी संधि है मैं मुझे बताने की जरूरत नहीं है, ठीक है। चलते आगे बात करते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्न में से किसमें अध का उपसर्ग नहीं है, अध उपसर्ग किसमें नहीं लगा है। ऑप्शन दिया गया है अध्यापक, अधजला, अधपका, अधमरा। तो कौन सा ऐसा शब्द है जिसमें अध उपसर्ग नहीं लगा हुआ है? ठीक, सही जवाब है पहला ऑप्शन, अध्यापक में अध उपसर्ग नहीं लगा है, बाकियों में क्या है, सब में लगा हुआ है। अगला प्रश्न है, कृदंत शब्द में निम्न में से क्या होता है? कृदंत आपने पढ़ा होगा, कृदंत और तद्धति, ठीक है। इन सभी शब्दों को लेकर मैंने वीडियो बनाई हुई है। मेरा हिंदी व्याकरण का वीडियो उतना आप लोग नहीं देख रहे हैं, आप प्लीज देखिए अगर आपके पास वक्त हो तो, क्योंकि उसमें मेरी पूरी कोशिश रही है कि मैं कॉन्सेप्ट को क्लियर करूं और हर बार मेरी यही कोशिश रहती है कि कॉन्सेप्ट को क्लियर किया जाए, ठीक है। कृदंत शब्द निम्न में से क्या होता है? ऑप्शन दिया गया है धातु, संज्ञा, सर्वनाम या फिर विशेषण। तो कृदंत में क्या है, धातुओं से निर्मित होता है कृदंत। जैसे आपने सुना होगा गम धातु, ठीक है, जिसमें हम लोग पढ़ते हैं कि गच्छति, गच्छता, गच्छन्ति, ये क्या है, कृदंत है। इसी तरीके से तद्धति, जिसमें कि संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण को जोड़कर देखा जाता है। तो इस प्रश्न के माध्यम से आपने कृदंत और तद्धति दोनों को समझ लिया है। अगला प्रश्न है कि आर प्रत्यय निम्न में से किस शब्द में है? आर प्रत्यय, अभी तक उपसर्ग के बारे में बात कर रहे थे, अब आ गया आर.
ठीक है, अब आर प्रत्यय जो कि शब्द के बाद में आकर जुड़ता है, तो ऑप्शन दिया गया बाजार, लुहार, बीमार, पत्रकार। तो शब्दों को देखिए और आप अपने दिमाग को दौड़ाइए कि इसमें कौन सा प्रत्यय हो सकता है। सही जवाब हो गया ऑप्शन दूसरा, लुहार। लुहार में आर प्रत्यय नहीं लगा हुआ है। बाकी जितने भी प्रत्यय यहाँ पर हैं सब में क्या लगा है, आर प्रत्यय लगा है, बाजार, बीमार और पत्रकार। अगला प्रश्न है कि निम्न में से किस शब्द में प्रत्यय नहीं है। ऑप्शन दिया गया है शिक्षक, अपमान, मोटापा, भारतीय। तो जब आप उपसर्ग प्रत्यय समझ गए तो तुरंत इस विकल्प को देखते ही आपके दिमाग में आ जाएगा कि ऑप्शन दूसरा क्या है, अपमान में क्या है कि प्रत्यय नहीं लगा हुआ है, बल्कि इसमें उपसर्ग लगा हुआ है अप और मान। ठीक, और बाकी में किसी में अक है, किसी में पा उपसर्ग प्रत्यय लगा हुआ है, किसी में ई प्रत्यय लगा हुआ है। ठीक है ना। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जितने भी तीन शब्द दिए गए सब में कोई ना कोई प्रत्यय लगा हुआ है, इसमें उपसर्ग लगा है। ठीक, तो उम्मीद है कि हमने इन 20 प्रश्नों को देखा और मेरी कोशिश है कि हम मतलब कम कम समय में कॉन्सेप्ट को क्लियर करते हुए आगे बढ़ते जाएं और ये सीरीज कंटिन्यू रहेगी क्योंकि आप लोगों का इसको समर्थन मिल रहा है, सहयोग मिल रहा है। तो हम पर डे कोशिश करेंगे कि एक या दो हिंदी व्याकरण से रिलेटेड Practice सेट आप सभी को देते रहें। तो आप सभी के कमेंट्स का इंतजार रहेगा। मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।